जीतने वाला लाब को देखता है, हारने वाला तकलीफ को देखता है आपके साथ क्या हुआ? यहाँ अनुभव नहीं है आपके साथ जो हुआ? उसके साथ आपने क्या किया? यही अनुभव है बहतरीन दिन लाने के लिए बुरे दिनों में लड़ना पड़ता है मनुष्य की व्रिध्धी और विनाश उसके अपने व्यवहार पर निर्भर करता है पक्षी अपने बच्चों को घोसले बना कर नहीं देते, वे तो बस उन्हें उढ़ने की कला सिखाते हैं अपनी जिग्यासा को जीवित रखें क्योंकि इसी से आप नए दर्वाजे खोल पाते हैं, नई चीजें कर पाते हैं और आगे बढ़ पाते हैं जीपने वाला विनमर शब्दों में कड़े तर्प पेश करता है, हारने वाला कड़े शब्दों में कमजोर तर्प पेश करता है. ब्रहमांड का केवल एक ही कोना है, जिसे आप सुधारना सुनिष्चित कर सकते हैं, और वह है आपका मन. विश्वास वो चमतकारिक शक्ती है, जिससे तबाह हो चुकी दुनिया में भी प्रकाश किया जा सकता है. दुनिया को अपना सर्वश्रिष्ट दीजिये और आपके पास सर्वश्रिष्ट लोट कर आएगा. इंतजार करने वालों को अच्छी चीज़े मिलती तो है, पर केवल ऐसी चीज़े ही मिलती हैं, जिन्हें कोशिश करने वाले छोड़ देते हैं. आत्मीता को जीवित रखने का सबसे अच्छा तरीका यह है कि गलतियों को हम उदारता पूर्वक शमा करना सीखें. कार्य के उचित समय को पहचानना ही मनुष्य के सीखने की सर्वोत्तम कला मानी गई है. जो कर्म छोड़ कर भागता है, उसकी कर्म की उर्जा ग्यर्थ के कर्मों में सक्रिय हो जाती है. अब तक की सबसे बड़ी खोज है कि इनसान सिर्फ अपना नजरिया बदल कर भविश्य बदल सकता है. प्रेम प्रेम को जगाता है, घ्रिना घ्रिना को जगा देती है, हम जो देते हैं, हम पर वही वापस लौट आता है, यही शाश्वत नियम है. अगर हम विफलता से सीखते हैं, तो वह सफलता ही है. अपनी सफलताओं को दोहराने में आनंद नहीं है, कुछ नया करते रहना ही आपको खुशी देगा. उंचे दर्जे के आत्मसम्मान वाले लोग सीखने की इच्छा रखते हैं, जबकि निम्न दर्जे के लोग समझते हैं कि वह सब कुछ जानते हैं. जब आप कुछ नहीं कर सकते हैं, तो एक चीज जरूर करें, वह है प्रयास. विपल्ता बस फिर से शुरू करने का एक अफसर है, इस बार और अधिक समझदारी है. दूसरों के चहरे पर मुस्कान लाने की छोटी सी कोशिश करें, आपको खुद ही खुशी मिल जाएगी. उच्च दर्जे के आत्मसम्मान वाले लोग दूसरों की परवाह करते हैं, जबकि जिनका आत्मसम्मान कम होता है, वह दूसरों की आलोचना करते हैं. जीवन अनुभों की श्रंखला है, उनमें से हर एक हमें बड़ा बनाता है, हालां कि कभी-कभी ये महसूस नहीं होता आप जो सोचते हैं, वही बन जाते हैं, आपकी सोच आपकी ही जिम्मेदारी है सकारात्मक सोच वह ब्रहमास्त्र है, जो राह में आने वाली सभी बाधाओं को खत्म कर सफलता तै कर देती है अपना चित केवल लक्षे पर केंद्रित करें, क्योंकि एकागरता ही सफलता की कुझी है लोगों के डर से फैसले और इरादे, बदलने की बजाए, लक्षे की और द्रिर्टा से आगे बढ़ना ही काम्यावी की कुझी है हमारा जीवन मजेदार है, यह तब और अधिक मजेदार बन जाता है, जब आप इसे दूसरों के लिए जीते हैं आप किसी और के जैसा बनने का प्रयास ना करें, आप खुद मास्टर पीस हैं, बस इसे जानने और समझने की जरूरत है ऐसे ही प्रेनादायक विचारों के लिए आपकी अपनी उत्तम विचार चैनल को लाइक, शेयर वस सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा धन्यवाद